नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, दीपावली के दिन पर्स में रख दे चार में से कोई भी एक चीज, पर्स हमेशा पैसों से भरा रहेगा। दोस्तों, हर कोई चाहता है कि उनका पर्स पैसों से भरा रहे और उन्हें अपने जीवन में कभी भी पैसों की कमियां का सामना ना करना पड़े। और अगर आप भी पैसों की कमी के कारण परेशान रहते हैं और आप कई प्रकार की मुश्किलों का सामना करते हैं तो दोस्तों इस दीपावली के दिन आपको पैसों से जुड़ी हुई तमाम परेशानी से छुटकारा मिल सकता है। और इस बार दीपावली पर विशेष योग बन रहे हैं, अद्भुत दुर्लभ संयोग बन रहे हैं। और इस दिन अगर आप कुछ खास चीज़ें अपने पर्स में रख लें तो दोस्तों पैसों की परेशानियां खत्म हो सकती हैं और आप लोगों के जीवन में धन धान्य में बढ़ोतरी हो सकती हैं। तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं कि आपको कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको धन लाभ करवा सकती हैं। दोस्तों पहली चीज़ है श्रीयंत्र। श्रीयंत्र माँ लक्ष्मी जी की कृपा पाने के लिए आपको दीपावली के दिन अपने पर्स में एक छोटे आकार का श्रीयंत्र आसानी से अपने पर्स में रख सकते हैं। और शास्त्रों में माता लक्ष्मी जी को श्रीयंत्र का ही स्वरूप बताया गया है और इसे पर्स में रखने पर भी दीपावली के दिन धन से संबंधित परेशानियों से छुटकारा मिल जाता है। श्री यंत्र को पर्स में रखने से पहले उसकी पूजा जरूर करें, क्योंकि दीपावली के दिन माता लक्ष्मी जी की पूजा की जाती है और श्री यंत्र की पूजा की जाती है। पूजा करने के बाद इस श्री यंत्र को अपने पर्स में रख दें। माता लक्ष्मी का श्रवण करते हुए देखेंगे कि जीवन के कष्ट और धन की समस्याएं दूर होंगे और पैसों से हमेशा भरा रहेगा आपका पर्स। तथा दूसरा है माँ लक्ष्मी जी की तस्वीर। दोस्तों कमल पर विराजित देवी लक्ष्मी जी का स्वरूप बहुत ही शुभ और विशेष फलदायी होता है। पर्स में देवी लक्ष्मी जी की फोटो दीपावली के दिन रखने से बरकत बढ़ जाती है और पर्स कभी भी खाली नहीं रहता है। दीपावली के दिन माता लक्ष्मी जी का दिन माना गया है, इसलिए इस दिन माँ लक्ष्मी जी को अगर आप सच्चे मन से कोई भी उपाय करते हैं तो धन की देवी माँ लक्ष्मी आपसे जरूर खुश होती हैं। और माता लक्ष्मी जी की बैठी हुई मुद्रा में ही आपको इस समय अपने पर्स में रखनी है, यानी कि जो भी फोटो रखेंगे वो बैठी हुई मुद्रा में ही है। दोस्तों तीसरा है पीपल का पत्ता। दोस्तों दीपावली के दिन शुभ मुहूर्त में पीपल का पत्ता पीपल के पेड़ से तोड़ लाएं और वह पत्ता कटा फटा ना हो, इसका आपको ध्यान रखना है। इस पत्ते को गंगा जल से धोकर उसे केसर या फिर हल्दी का हल्दी से लिखकर अपने पर्स में रख लें। दोस्तों श्री लिख लें, श्री लिखना है, ध्यान रखिएगा, श्री लिख लें। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि पर्स में रखा हुआ पत्ता किसी को नजर ना आ जाए। और दोस्तों चौथा है चावल। दोस्तों दीपावली के दिन पूजा के दौरान माँ लक्ष्मी जी को चढ़ाया गया चावल काफ़ी चमत्कारी होता है और आपको माँ लक्ष्मी जी को चढ़ाया हुआ चावल कुछ उसमें से कुछ जाने अपने पर्स में ज़रूर रखनी चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी जी की पूजन भी हो जाती है और माँ लक्ष्मी जी की कृपा भी होती है। खुद इस चावल को कुछ दाने, चाहे वो पाँच दाने हो या कुछ दाने निकाल कर अपने पर्स में रख दे दीपावली के दिन, तो देखेंगे कि आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहेगा। जीवन में कभी भी आपका पर्स खाली नहीं महसूस होगा। जब भी जितने की जरूरत पड़ेगी उतना ही पैसा आपके पास आता रहेगा और माँ लक्ष्मी जी की कृपा बरसती रहेगी। तो दोस्तों, दीपावली के दिन पर्स में जरूर रखें इन चार में से कोई भी एक चीज, फिर देखेंगे कि कैसा आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहेगा। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा, कैसा लगा आपको यह वीडियो। और दोस्तों, कमेंट में जय माता दी भी लिखिएगा और साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।